Welcome to Maharashtra Engineering Academy. Slope and deflection में स्टडी करेंगे Macaulay method. Macaulay method is use for to calculate the slope and deflection of the several point load. देखिए अगर नंबर ऑफ पॉइंट लोड होंगे नहीं तो यूडीएल होगा इंटायर स्पैन के ऊपर, तो वहाँ पे हम लोग मैक्यूले मेथड का यूज़ करते हैं to calculate the slope and deflection. एकदम सिंपल मेथड है। सिंपली यहाँ पे आपको स्टेप्स फॉलो करने हैं और आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करना है। आपके एग्जाम में कम से कम दो न्यूमेरिकल आएंगे एग्जाम में। एक न्यूमेरिकल होगा आपका सिक्स टू एट मार्क्स के लिए, तो ऐसे दो न्यूमेरिकल आएंगे। तो एकदम सिंपल है। सिंपली यहाँ पे आपको स्टेप्स फॉलो करने हैं और इंटीग्रेशन का यूज़ करना है। Macaulay method is also called as double integration method. यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे इक्वेशन को, क्या करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन वन हम लोग सॉल्व करेंगे। Type one problem based on simply supported beam with point load. तो ऐसे न्यूमेरिकल एग्जाम में नंबर ऑफ टाइम आए हैं, तो सिंपली यहाँ पे क्या हो सकता है, वैल्यू चेंज हो सकता है। आपको सिंपली स्टेप्स फॉलो करने हैं और न्यूमेरिकल को सॉल्व करना है। तो मैक्यूले मेथड को क्या कहते हैं, double integration method. It is use for to calculate the slope and deflection. It is use for to calculate the slope and deflection. तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो विंटर 19 के एग्जाम में आया है। Calculate the deflection under point load of simply supported beam as shown in figure. Take E I is equal to constant, use Macaulay method. तो यहाँ पे हमें क्या करना है, calculate deflection under point load, मतलब ये पॉइंट लोड के लिए हमें deflection फाइंड आउट करना है। ये पॉइंट लोड के लिए हमें deflection फाइंड आउट करना है। एकदम सिंपल है। आगे आने वाले वीडियो के अगर आपको अपडेट्स चाहिए तो अपना जो टेलीग्राम चैनल है MAHARASHTRA ENGINEERING ACADEMY, उसे ज्वाइन कीजिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। उसी के साथ आपको msbte का syllabus, question paper and solution and TOS का फुल्ली रिकॉर्डेड कोर्स चाहिए तो अपना जो एप्लीकेशन है महाराष्ट्र ई एकेडमी, उसे ज्वाइन कीजिए, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। तो अभी न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। एग्जाम में आएगा सिक्स टू एट मार्क्स के लिए। ये विंटर 19 का एक विंटर 19 के क्वेश्चन पेपर में आया है। देखिए एकदम सिंपल है, तो इसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पे हमें डायग्राम दिया हुआ है उन्होंने, तो सिंपली स्टेप्स फॉलो करेंगे। देखिए step one, step one, find support reaction R A and R B. देखिए आपका सिंपली सपोर्टेड बीम है, यहाँ पे आपका ए पॉइंट है, यहाँ पे आपका बी पॉइंट है, यहाँ पे आपका सी पॉइंट है। तो यहाँ पे क्या होगा, support reaction at R A, यहाँ पे क्या होगा आर बी। तो सबसे पहले हम लोग support reaction R A R B find out करेंगे। तो simply summation of F Y is equal to zero, upward is positive, downward is negative. तो आर ए आपका अपवर्ड जा रहा है पॉजिटिव, आर ए आपका अपवर्ड जा रहा है पॉजिटिव, देन लोड आपका डाउनवर्ड आ रहा है निगेटिव, आर बी आपका अपवर्ड जा रहा है positive is equal to zero. तो R A plus R B, तो नाइन को राइट साइड में शिफ्ट करता हो तो माइनस नाइन का क्या होगा, पॉजिटिव नाइन। तो R A plus R B कितना आएगा आपका, nine kilo newton, nine kilo newton. Then taking moment about point A is equal to zero, taking moment about point A is equal to zero, clockwise is positive, anti clockwise is negative. देखिए ए पॉइंट के लिए हम लोग मोमेंट जीरो लेंगे तो आपका क्लॉकवाइज है पॉजिटिव, एंटी क्लॉकवाइज है वो निगेटिव। देखिए आपका क्लॉकवाइज और तो यहाँ पे ए पॉइंट के लिए जीरो, क्लॉकवाइज आपका क्या होगा, positive from this A point, तो कितना होगा, नाइन इंटू मोमेंट मतलब क्या, force into perpendicular distance. Already support reaction हमने मैकेनिक्स में भी स्टडी किया है और सॉम और मॉस में भी स्टडी किया है। तो यहाँ पे देखिए ए पॉइंट के मोमेंट जीरो है तो क्लॉकवाइज इज पॉजिटिव, तो फोर्स कितना है, नाइन इंटू वन, कितना है, नाइन इंटू वन, और force, force into perpendicular distance, force कितना है नाइन किलो न्यूटन, डिस्टेंस कितना है वन, तो nine in from A point nine into one. Then R B anti clockwise is negative, ये कैसे घूमेगा क्लॉकवाइज, ये कैसे घूमेगा एंटी क्लॉकवाइज, तो R B into distance from the point A, A से डिस्टेंस कितना है R B into distance one plus two three is equal to zero, तो नाइन इंटू वन क्या होगा nine, R B into three को राइट साइड में शिफ्ट करता हूँ तो क्या होगा पॉजिटिव थ्री आर बी, तो R B is equal to nine by three, तो R B is equal to nine by three कितना होगा थ्री किलो न्यूटन। तो आर बी का आपका value support reaction at point B कितना है थ्री किलो न्यूटन। तो इसे इक्वेशन वन नाम देता हूँ, इक्वेशन वन, इक्वेशन ए नाम देता हूँ, equation A. Put R B in equation A, तो आर बी का वैल्यू अगर ए में पुट किया, यहाँ पे ए इक्वेशन पुट किया तो देखिए R A is equal to R B का वैल्यू यहाँ पे पुट किया आर ए प्लस, तो यहाँ पे वैल्यू कितना है आर बी का थ्री, अगर थ्री को राइट साइड में शिफ्ट करता हूँ तो प्लस का क्या होगा माइनस होगा, नाइन माइनस थ्री कितना आएगा सिक्स किलो न्यूटन। तो आर ए का आपका वैल्यू कितना आ रहा है सिक्स किलो न्यूटन। देखिए थोड़ा ही कैलकुलेशन में डायरेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि लेंदी न्यूमेरिकल है, ज़्यादा इसको टाइम लगेगा सॉल्व करने के लिए, तो डायरेक्टली यहाँ पे ऐसे लिखा नहीं है, तो एकदम सिंपल है। तो आर ए देखिए आर ए आपका वैसे का वैसा, आर बी का वैल्यू कितना है थ्री, तो नाइन माइनस थ्री कितना होगा सिक्स किलो न्यूटन। तो एकदम सिंपल है।
Then step two follow करेंगे, स्टेप टू। तो स्टेप्स आप ध्यान में रखिए क्योंकि स्टेप्स एक न्यूमेरिकल आपने अगर अपने अच्छी तरह सॉल्व किया तो बाकी न्यूमेरिकल आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। Then find slope and deflection, find slope and deflection equation by using Macaulay method. देखिए मैक्यूले मेथड का यूज करके यहाँ पे हम लोग slope and deflection find out करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें सेक्शन मार्क करना है। देखिए अवे फ्रॉम द लोड, तो यहाँ पे मैं कौन से भी एंड से कर सकते हो, ए साइड के एंड से कर सकते हो, बी साइड के एंड से कर सकते हो। तो ए एज ए ओरिजिन पकड़ के मैं यहाँ पे सेक्शन मार्क कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पे सेक्शन मार्क करता हूँ, इस डिस्टेंस को देखिए सेक्शन एक्स एक्स मार्क किया तो डिस्टेंस को एक्स एज्यूम करता हूँ, डिस्टेंस विल बी एक्स। ये डिस्टेंस आपका कितना है, एक्स है, ये डिस्टेंस कितना आपका एक्स। तो देखिए इसके लिए हम लोग बेंडिंग मोमेंट फाइंड आउट करेंगे, बराबर। Bending moment from this point, तो bending moment from point X, bending moment from the point X. तो यहाँ पे देखिए आपका जो क्लॉकवाइज है पॉजिटिव है, यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे बेंडिंग मोमेंट लेंगे मतलब एम, यहाँ पे आपका clockwise is positive, anti clockwise is negative. तो यहाँ पे ध्यान में रखिए। तो एक्स पॉइंट के लिए हम लोग बेंडिंग मोमेंट ले रहे हैं, bending moment at section X X X, bending moment at point X M X, तो आर ए इंटू एक्स। तो आपका देखिए ध्यान से देखिए आर ए इंटू एक्स तो कैसे घूमेगा, ये क्लॉकवाइज घूमेगा। देखिए यहाँ से कैसे घूमेगा, क्लॉकवाइज घूमेगा। तो यहाँ पे कैसे आएगा, R A into X, R A into X. Then यहाँ पे आपका सेक्शन, ध्यान से देखिए सिंपली ये प्रोसीजर आपको फॉलो करना है। आपका section R A into X आपका कैसे घूमेगा, क्लॉकवाइज घूमेगा। कैसे घूमेगा, क्लॉकवाइज घूमेगा। देन नाइन किलो न्यूटन आपका कैसे घूमेगा, एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा। देखिए ऐसे घूमेगा, nine kilo newton anti clockwise घूमेगा। तो यहाँ पे क्या होगा, माइनस नाइन, और तो यहाँ से हमें यहाँ तक का डिस्टेंस चाहिए। देखिए from this point to this point distance चाहिए, तो क्या करेंगे, एक्स माइनस वन हम लोग करेंगे तो ये डिस्टेंस हमें मिलेगा। तो minus nine into X minus one. देखिए ध्यान से देखिए ये कैसे घूमेगा, क्लॉकवाइज, तो आर ए इंटू एक्स, ये पहला सेक्शन हो गया। देन माइनस, ऐसे आप सब सेक्शन आपको शो करना है। देन माइनस नाइन, देखिए माइनस नाइन, देखिए आर ए इंटू एक्स के बीच में आपका लोड है, तो कैसे घूमेगा, एंटी क्लॉकवाइज। तो देखिए कैसे होगा एंटी क्लॉकवाइज, तो नाइन इंटू हमें ए वाला डिस्टेंस चाहिए, तो कैसे मिलेगा x minus one, x minus one. तो देखिए bending moment at point X, उसे हम लोग क्या कहते हैं, E I, E I D square Y upon D X square, E I D square Y upon D X square. Then R A, R A का वैल्यू आपका कितना है, आर ए का वैल्यू सिक्स, सिक्स इंटू एक्स क्या होगा, सिक्स एक्स, आपका section, then minus nine x minus one. तो यहाँ पे इसे इंटीग्रेशन करेंगे। देखिए bending moment at point X मतलब क्या, E I D square up D square Y upon D X square. तो ध्यान में रखिए यहाँ पे, तो ये आपका मैथमेटिकल इक्वेशन है बेंडिंग मोमेंट का। देन यहाँ पे इंटीग्रेट करेंगे, integrate with respect to x, यहाँ पे इंटीग्रेट करेंगे both side, integrate with respect to x, यहाँ पे भी इंटीग्रेट करेंगे, यहाँ पे भी इंटीग्रेट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इंटीग्रेट करने के बाद इंटीग्रेशन एंड डेरिवेटिव आपका कैंसिल होगा, तो यहाँ पे आपका डबल डेरिवेटिव है तो आपका एक डेरिवेटिव कैंसिल होगा, ध्यान में रखिए। और आपका थोड़ा डिफिकल्टी आ रहा है मैथमेटिक्सल कैलकुलेशन में, मतलब इंटीग्रेशन में, तो ध्यान में रखिए यहाँ पे आपका डबल डेरिवेटिव है, जैसे ही यहाँ पे इंटीग्रेट करेंगे यहाँ पे आपका स्क्वायर चला जा, निकल जाएगा, तो ई आई क्या बचेगा यहाँ पे, D Y by D x. तो ध्यान में रखिए यहाँ पे इंटीग्रेट जैसे ही करेंगे तो क्या बचेगा, E I D Y by D x, integration derivative आपका कैंसिल होता है। देन यहाँ पे सिक्स आपका कांस्टेंट वैसे का वैसा, integration of x raise to n, तो ऑलरेडी आपका फॉर्मूला मालूम होगा, integration of x raise to n d x क्या होता है, x raise to n plus one divide by n plus one. तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पावर कितना है एक्स का, वन है, तो x raise to n plus one divide by n plus one, तो यहाँ पे कितना होगा, एन का वैल्यू कितना है वन, तो x square by two, one plus one divide by one plus one, तो x square by two. Then जैसे इंटीग्रेशन अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आपका कांस्टेंट आएगा प्लस सी वन, यहाँ पे आपका कांस्टेंट कांस्टेंट आएगा plus c one. Then section minus nine again आपका कांस्टेंट है, अगेन ए टर्म को इंटीग्रेट करेंगे, आपका कंपोजिट इंटीग्रेशन है, तो सिंपली यही फॉर्मूला, इससे टोटल का क्या एज्यूम करेंगे, एक्स वैल्यू एज्यूम करेंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे पावर कितना है वन, तो same formula x raise to n plus one divide by n plus one, तो एक्स माइनस वन आपका वैसे का वैसा, वन प्लस वन कितना होगा two, divide by two, divide by two. Then again again integrate with respect to x, again integrate with respect to x. तो यहाँ पे अगेन इंटीग्रेट करेंगे तो ई आई, यहाँ पे आपका डेरिवेटिव क्या होगा, इंटीग्रेशन डेरिवेटिव क्या होगा, कैंसिल होगा, मतलब डी बाई डी एक्स आपका कैंसिल होगा। तो यहाँ पे क्या बचेगा, ई आई वाई, तो सिक्स आपका वैसे का वैसा। देखिए सिक्स बाई टू आपका कितना होगा, six by two three, six by two कितना होगा थ्री। तो यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर मतलब x raise to n, n का वैल्यू कितना है टू, तो x raise to n plus one divide by n plus one, तो कितना होगा two plus one three divide by three. यहाँ पे प्लस कांस्टेंट, इंटी कांस्टेंट का इंटीग्रेशन क्या होता है, कांस्टेंट इंटू एक्स, तो यहाँ पे क्या होगा सी वन एक्स। जैसे ही इंटीग्रेशन अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे आपका क्या आएगा constant C two, constant C two. देखिए यहाँ पे ध्यान में रखिए क्योंकि ये स्टेप्स इंपॉर्टेंट है। देन आपका ये सेक्शन देखिए माइनस, तो नाइन बाई टू कितना आएगा आपका फोर पॉइंट फाइव। अगेन आपका इंटीग्रेशन देखिए यहाँ पे एन का वैल्यू कितना है टू, तो यहाँ पे क्या होगा x raise to n plus one divide by n plus one, तो x minus one, two plus one कितना होगा थ्री डिवाइड बाय थ्री, कितना होगा थ्री। देन देखिए आपका ये आपका slope का इक्वेशन है, ये आपका deflection का इक्वेशन। देखिए d y by d x मतलब क्या आपका slope होता है, इसे डिवाइड में ले सकते हैं यहाँ पे, और आपका deflection का इक्वेशन है, वाई मतलब आपका क्या होता है deflection, ये आपका slope का इक्वेशन है, आपका deflection का इक्वेशन है। तो इसे दोनों को नाम दे देता हूँ, equation one, this is the equation two, equation one and equation two. देखिए एकदम सिंपल है, यहाँ पे आपको इक्वेशन मिल गए। In step three, step three follow करेंगे। चाहिए तो इसे यहाँ पे और भी रिड्यूस कर सकते हैं, इसे और रिड्यूस यहाँ पे कर देता हूँ कि E I Y is equal to three by three, three three get cancel, x cube plus C one x plus C two आपका सेक्शन माइनस तो four point five divide by three, four point five divide by three, one point five x minus one उसका क्यूब, एक्स माइनस वन उसका क्यूब, तो हो गया आपका सेकंड इक्वेशन। तो फर्स्ट इक्वेशन का हम लोग क्या बोलते हैं, slope इक्वेशन। ये आपका slope का इक्वेशन है, ये आपका deflection का इक्वेशन है, ध्यान में रखिए।
देखो सिंपली आपको ए वाला स्टेप ही ध्यान में रखना है, क्योंकि यहाँ पे हमने क्या किया, इंटीग्रेट किया है, तो bending moment at point X का ध्यान में रखना, E I D square Y upon D X square, then R A into X कैसे लिया, क्लॉकवाइज इज पॉजिटिव, तो कैसे घूमेगा क्लॉकवाइज, तो R A into X, then R A into X के बीच में आपका लोड है, तो नाइन इंटू देखिए माइनस कैसे घूमेगा एंटी क्लॉकवाइज, माइनस नाइन, तो हमें from this point to this point distance चाहिए, तो कैसे मिलेगा x minus one, nine into x minus one, then R A का वैल्यू कितना है six, six into x minus nine x minus one, तो इंटीग्रेट करेंगे इसे, और मैकोले मेथड मतलब क्या, डबल इंटीग्रेशन मेथड, तो इंटीग्रेट करेंगे E I D Y by D X, जैसे इसे इंटीग्रेट करेंगे इंटीग्रेशन डेरिवेटिव आपका कैंसिल होगा, यहाँ पे आपका क्या है डबल डेरिवेटिव, तो यहाँ से एक डेरिवेटिव आपका चला जाएगा, तो क्या बचेगा D Y by D X, यहाँ पे सिक्स आपका कांस्टेंट है वैसे का वैसे, यहाँ पे x raise to n, x raise to n का इंटीग्रेशन क्या होता है x raise to n plus one divide by n plus one, तो एक्स रेस टू वन है, या पावर कितना है कुछ नहीं मतलब वन पावर रहेगा, एक्स स्क्वायर बाय टू। जैसे ही इंटीग्रेशन अप्लाई करेंगे यहाँ पे आपका कांस्टेंट आएगा plus C one, then minus nine, again ये टर्म के लिए इंटीग्रेशन एक्स माइनस, यहाँ पे पावर कितना है one, x raise to n plus one divide by n plus one, तो एक्स माइनस वन पूरे टर्म को एक्स एज्यूम करेंगे, टू डिवाइड बाय टू हो गया आपका फर्स्ट इंटीग्रेशन। अगेन इसे इंटीग्रेट करेंगे, जैसे ही इसे इंटीग्रेट किया तो यहाँ पे आपका क्या होगा, integration derivative cancel, E I Y बचेगा, डी वाई डी एक्स चला गया। देन यहाँ पे देखिए सिक्स बाय टू कितना होता है three, x raise to x square, x मतलब x raise to n d x, मतलब इंटीग्रेशन एन का वैल्यू कितना है two plus one divide by two plus one three divide by three plus, जैसे ही इंटीग्रेशन अप्लाई किया तो कांस्टेंट, कांस्टेंट का इंटीग्रेशन क्या आता है x, then plus C two दूसरा कांस्टेंट, ऐसे इंटीग्रेशन अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पे कांस्टेंट हम लोग लिखते हैं, सी हम लोग लिखते हैं, ध्यान में रखिए, तो C one and C two है यहाँ पे, then minus nine divide by two कितना होगा फोर पॉइंट फाइव, अगेन इसका integration x minus one square, तो x raise to n plus one divide by n plus one, two plus one कितना आएगा थ्री डिवाइड बाय थ्री, तो हो गया आपका slope का इक्वेशन, deflection का इक्वेशन। तो step three, step three follow करेंगे, find C one and C two using boundary condition, find C one and C two using boundary condition. तो यहाँ पे फुल फॉर्म नहीं लिखा, शॉर्ट फॉर्म में लिखा है, find C one and C two using boundary condition. देखिए आपका सिंपली सपोर्टेड बीम है, तो एट सपोर्ट एट सपोर्ट हो गया, सपोर्ट के लिए फर्स्ट सपोर्ट के लिए एट सपोर्ट यहाँ पे क्या आएगा, एक्स भी जीरो आपका वाई भी zero, x is equal to zero and y is equal to zero. At support x is equal to zero and y is equal to zero. ध्यान में रखिए बाउंड्री कंडीशन इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपका एक्स भी जीरो है वाई भी जीरो है। देखिए यहाँ पे आपका ओरिजिन है, एक्स भी जीरो वाई भी जीरो। तो putting values, putting values in equation two, equation, equation two में पुट करेंगे और वैल्यू किसमें पुट करेंगे, इक्वेशन टू में पुट करेंगे। देखिए ई आई वाई, वाई का वैल्यू कितना है जीरो, तो जीरो मल्टीप्लाई नंबर क्या होगा जीरो, तो जीरो इज इक्वल टू देन यहाँ पे ध्यान में रखना है फर्स्ट बाउंड्री कंडीशन के लिए आपका जो वैल्यू यहाँ तक ही लेना है, फर्स्ट सेक्शन तक ही लेना है। ध्यान में रखिए जो आप फर्स्ट बाउंड्री कंडीशन अप्लाई करेंगे तो आपका जो वैल्यू है यहाँ तक ही इक्वेशन का यूज़ करना है, आगे वाले इक्वेशन का यूज़ नहीं करना है। मतलब यहाँ पे देखिए deflection इक्वेशन में यहाँ तक ही यूज़ करेंगे, सी टू तक ही यूज़ करेंगे, आगे वाला इक्वेशन हमें यूज़ नहीं करना है जब फर्स्ट बाउंड्री कंडीशन हम लोग अप्लाई करेंगे तब। Putting values in equation two, Y का वैल्यू कितना होता है zero, zero multiply any number zero, then x का वैल्यू कितना होता है जीरो प्लस एक्स का वैल्यू कितना है zero, zero multiply any number zero, then plus C two, plus C two. तो यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है कि फर्स्ट सेक्शन तक ही यूज करना है। आप जब फर्स्ट बाउंड्री कंडीशन अप्लाई करेंगे तो आपका सी टू का वैल्यू कितना आया, C two is equal to zero, C two का वैल्यू कितना आया जीरो, क्योंकि फर्स्ट बाउंड्री कंडीशन हम लोग यही यहाँ फर्स्ट सेक्शन तक ही कंसिडर करेंगे, तो सी टू का वैल्यू कितना आया जीरो। देन थोड़ा लेंदी न्यूमेरिकल है, then at support, at support देखिए नेक्स्ट सपोर्ट के लिए आपका सपोर्ट है एट सपोर्ट, देखिए यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस कितना है three metre, from A point to B point, तो एक्स का वैल्यू कितना होगा three. At support x is equal to three and y is equal to zero. देखिए यहाँ from this point to this point distance कितना है वन प्लस टू थ्री और वाई का वैल्यू कितना है zero. Putting values, putting values in equation two, equation two में पुट करेंगे, इक्वेशन टू में पुट करेंगे। अभी फुल इक्वेशन हम लोग यूज करेंगे क्योंकि यहाँ तक हमें सेक्शन कंसीडर कर रहे हैं। अब पहले बाउंड्री कंडीशन के लिए यहाँ ए तक ए सेक्शन ही कंसीडर किया था पहला वाला ही, अभी ए और बी दोनों फुल इक्वेशन का यूज करेंगे। देखिए वाई का वैल्यू कितना है जीरो, तो जीरो मल्टीप्लाई एनी नंबर कितना होगा जीरो, तो zero is equal to, zero is equal to x का वैल्यू कितना है थ्री, तो यहाँ पे कितना आएगा थ्री का cube plus C one, x का वैल्यू कितना है थ्री, Then C two का वैल्यू कितना है ज़ीरो, देन माइनस फिर कितना सी टू वैल्यू कितना है zero, then minus one point five, x का वैल्यू कितना है थ्री माइनस वन उसका क्यूब। तो zero is equal to zero is equal to देखिए थ्री का क्यूब कितना आएगा ट्वेंटी सेवन, थ्री का क्यूब कितना आएगा twenty seven plus three C one, C one into three क्या होगा थ्री सी वन माइनस यहाँ पे one point five bracket three minus one two, three minus one two उसका क्यूब। तो यहाँ पे आपका वैल्यू आ रहा है ट्वेल्व, ट्वेल्व। तो देखिए यहाँ पे zero is equal to twenty seven minus twelve fifteen, fifteen plus three C one, fifteen को शिफ्ट करता हूँ लेफ्ट साइड तो पॉजिटिव का क्या होगा negative, minus fifteen is equal to three C one, तो सी वन का आपका आंसर आएगा minus fifteen divide by three. अगर थ्री को यहाँ पे मल्टीप्लाई करता हूँ आपको सेम इक्वेशन मिलेगा। तो सी वन का आपका वैल्यू आ रहा है माइनस फाइव। यहाँ पे हमने क्या किया C one and C two के वैल्यूज हमने फाइंड आउट किए, C one and C two मतलब कांस्टेंट के वैल्यूज हमने यहाँ पे फाइंड आउट किए। तो सी टू का वैल्यू जीरो आता है, सी वन का वैल्यू कितना आया negative five. Then step number four, final slope and deflection, final slope and deflection equation, final slope and deflection equation. देखिए सिंपली क्या करेंगे, put C one and C two value in equation one and two, put C one and C two value in equation one and two. तो वन हमारा कौन सा इक्वेशन है, slope का इक्वेशन है, और टू हमारा इक्वेशन कौन सा है, deflection का इक्वेशन है। तो ऑलरेडी देखिए यहाँ पे हमें सिर्फ deflection कैलकुलेट करने के लिए बोला है, slope कैलकुलेट करने के लिए बोला नहीं। तो यहाँ पे हम लोग सिर्फ deflection ही फाइंड आउट करेंगे। सिंपली क्या करना है, यहाँ पे आपका देखिए आपका slope का इक्वेशन है, तो यहाँ पे सी वन का वैल्यू पुट करना है और इक्वेशन बनाना है, वो कहेंगे आपका slope का फाइनल इक्वेशन। तो यहाँ पे हमें सिर्फ deflection ही फाइंड आउट करने के लिए बोला है, तो deflection का इक्वेशन यहाँ पे मैं बनाता हूँ। देखिए फिर से इक्वेशन को रिराइट करना है, E I Y is equal to x cube x cube plus देखिए प्लस सी वन एक्स, तो सी वन का वैल्यू कितना है माइनस फाइव, तो प्लस माइनस क्या होगा minus five x, C two का वैल्यू तो zero, then minus one point five x minus one उसका क्यूब हो गया आपका deflection का इक्वेशन। तो यहाँ से रीराइट करता हूँ again, E I Y is equal to x cube minus five x minus zero तो चला गया, one point five x minus one का क्यूब। तो ये हो गया आपका final deflection equation, final deflection equation, final deflection equation. तो इसे यहाँ पे ब्रैकेट कर देता हूँ। तो slope का बोला तो सिंपली slope का वैल्यू यहाँ पे पुट कर देते हैं। अभी देखिए फाइंड आउट क्या करना है, step number fifth, step number यहाँ पे फोर्थ हो गया, यहाँ पे स्टेप नंबर फिफ्थ। देखिए सिंपली आपको स्टेप्स फॉलो करने हैं, यहाँ पे सिर्फ आपके नंबर्स चेंज होंगे, बाकी कुछ नहीं है। आपको इंटीग्रेशन करना आना चाहिए और यहाँ पे नंबर्स चेंज होंगे, सिंपली आपको स्टेप्स फॉलो करने हैं। कम से कम दो न्यूमेरिकल एग्जाम में आएंगे सिक्स टू एट मार्क्स के लिए। तो यहाँ पे यूडीएल भी हो सकता है, लोड भी हो सकता है और दोनों का मिक्स भी हो सकता है, यूडीएल प्लस लोड। तो फिलहाल हम लोग पॉइंट लोड का करेंगे, then UDL का भी बाद में करेंगे। देखिए स्टेप फाइव, स्टेप फाइव में क्या बोला है, calculate the deflection. Calculate जो भी फाइंड आउट करने के लिए बोला है वो फाइंड आउट करें। Calculate deflection under point load, क्या बोला है, अंडर पॉइंट लोड। तो यहाँ पे देखिए पॉइंट लोड कितने डिस्टेंस पे हमारा, ये डिस्टेंस कितना है, x is equal to one metre, x is equal to one metre. देखिए x का वैल्यू कितना है, देखिए ये पॉइंट लोड के लिए बोला है फाइंड आउट करने के लिए। X का वैल्यू कितना है, यहाँ से आता है, कितना लोड है नाइन किलोमीटर, कितना डिस्टेंस है वन मीटर, तो x का वैल्यू कितना आएगा वन मीटर, मतलब पॉइंट लोड के लिए। तो y at C, C Q, ये पॉइंट का नाम C है इसीलिए। तो E Y, E Y, Y मतलब क्या deflection, Y C मतलब C point के लिए। तो x का वैल्यू कितना है one cube minus five into one minus one point five one minus one. तो यहाँ पे क्या करना है, x is equal to one metre put in deflection equation. Deflection equation में उसे पुट करना है तो देखिए यहाँ पे पुट किया one cube minus five into one minus one point five one minus one उसका क्यूब, तो वाई सी मतलब deflection एट पॉइंट सी, तो वन का क्यूब कितना आएगा, one minus five into one minus four, और वन माइनस वन कितना होगा, जीरो, जीरो मल्टीप्लाई नंबर क्या होगा, जीरो, तो minus four divide by E I. E I का बोला क्या उन्होंने कांस्टेंट बोला है, वैल्यू हमें दिया नहीं है, तो ई आई का वैल्यू दिया होता तो वैल्यू वहाँ पे पुटअप करते। तो ये हो गया आपका deflection एट पॉइंट सी, मतलब पॉइंट लोड के लिए deflection, मतलब इसे नाम सी दिया है इसीलिए माइनस फोर अपन ई। एकदम सिंपल न्यूमेरिकल है। ऐसे ही सेम न्यूमेरिकल आपके एग्जाम में आएंगे तो सिंपली आपको स्टेप्स फॉलो करने हैं। यहाँ पे देखिए कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। डिफिकल्टी आपको यहाँ पे इंटीग्रेशन में आ सकता है, तो सिंपली जो मैंने स्टेप्स बोले वही फॉलो करो। ये फॉर्मूला है आपका इंटीग्रेशन का, सिर्फ यहाँ पे वैल्यू चेंज होगी, बाकी कुछ नहीं है, सिर्फ यहाँ पे वैल्यू चेंज होंगे और सिंपली आपको यही स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। साइड में जो बेल आइकन बटन है उसे प्रेस कीजिए तो हमारे नेक्स्ट आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। Thank you.